congress के पूर्व अध्यक्ष और सांसद राहुल गांधी अब संसद में नई भूमिका में दिखेंगे। राहुल गांधी लोकसभा में विपक्ष के नेता होंगे। congress ने प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब को पत्र लिखकर इसकी जानकारी दी है। 2014 में मोदी सरकार के बनने के बाद पिछले करीब 10 सालों से लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद खाली रहा है। हालाँकि अब राहुल गांधी लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष की भूमिका में नजर आएँगे। भारतीय लोकतंत्र में कई ऐसे पद हैं जो बेहद शक्तिशाली माने जाते हैं। इनमें नेता प्रतिपक्ष का पद भी शामिल है। यही कारण है कि राहुल गांधी इसके लिए तैयार हुए। राहुल गांधी को कैबिनेट मंत्री का दर्जा मिलेगा और उसी के अनुरूप सैलरी और सुविधाएँ भी मिलेगी। आइए जानते हैं आखिर क्यों नेता प्रतिपक्ष का पद है इतना महत्वपूर्ण। नेता प्रतिपक्ष के पास कैबिनेट मंत्री का दर्जा होता है, हालाँकि सिर्फ यही कारण नहीं है जिसके कारण यह पद बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। दरअसल नेता प्रतिपक्ष विपक्ष की जिम्मेदारी निभाने के साथ ही कई संयुक्त संसदीय पैनलों और चयन समितियों का भी हिस्सा होता है। इनमें सीबीआई के director, central vigilance commissioner, Bharat निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति, मुख्य सूचना आयुक्त, लोका आयुक्त और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों को चुनने वाली समितियां शामिल है।
I, Rahul Gandhi, having been elected a member of the House of the People, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, and that I will faithfully discharge the duty upon which I am about to enter.
नेता प्रतिपक्ष के तौर पर राहुल गांधी का इन फैसलों में सीधी दखल होगी।
Jai Hind, Jai Samvidhan.
इन कमेटियों के फैसलों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ ही अब नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की सहमति भी जरूरी होगी। राहुल गांधी सीबीआई और ऐसी ही दूसरी एजेंसियों को लेकर सरकार को घेरते रहे हैं। ऐसे में अब इन एजेंसियों के शीर्ष पदों पर नियुक्ति में उनकी भी अहम भागीदारी होने जा रही है। इसके साथ ही नेता प्रतिपक्ष के रूप में राहुल गांधी लोक लेखा समिति के भी प्रमुख होंगे। ऐसे में सरकार के आर्थिक फैसलों पर पैनी नजर रख सकेंगे और उनकी समीक्षा भी कर सकेंगे। लोक लेखा समिति ही सरकारी खर्च की जांच करती है। ऐसे में राहुल गांधी को नेता प्रतिपक्ष के साथ ही ये जिम्मेदारी भी अपने आप मिलने जा रही है। आइए अब जानते हैं नेता प्रतिपक्ष की कितनी सैलरी होती है और क्या-क्या सुविधाएं मिलती है।
दरअसल लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद संभालने वाले सांसद को केंद्रीय मंत्री के बराबर वेतन मिलता है और उसी के अनुरूप भत्ते और दूसरी सुविधाएं मिलती है। नेता प्रतिपक्ष को हर महीने तीन लाख तीस हजार रुपये की सैलरी मिलती है। साथ ही कैबिनेट मंत्री के आवास के स्तर का बंगला मिलता है। साथ ही कार, ड्राइवर की सुविधा भी उपलब्ध होती है। साथ ही जिम्मेदारी निभाने के लिए चौदह लोगों का स्टाफ भी होता है। हम आपको बता दें कि राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष बनने वाले गांधी परिवार के तीसरे सदस्य हैं। उनके पिता राजीव गांधी और मां सोनिया गांधी दोनों ही नेता प्रतिपक्ष रह चुके हैं। राजीव गांधी 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 24 दिसंबर 1990 तक इस पद पर रहे। वहीं उनकी मां सोनिया गांधी 13 अक्टूबर 1999 से 6 फरवरी 2004 तक इस पद पर रहीं। आइए अब जानते हैं कि आखिर क्या वजह रही कि 2014 से 2019 तक कोई नेता प्रतिपक्ष नहीं चुना जा सका। दरअसल आखिरी बार 2009 से 2014 तक सुषमा स्वराज लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष थीं। हालांकि उनके बाद यह पद अब राहुल गांधी को मिला है। 10 साल तक नेता प्रतिपक्ष नहीं होने के पीछे की वजह थी कि 2014 और 2019 के चुनावों में किसी भी विपक्षी दल के चौवन सांसद नहीं जीते थे। नियमों के मुताबिक नेता प्रतिपक्ष बनने के लिए लोकसभा की कुल सीटों के 10 प्रतिशत यानी चौवन सांसद आपके पास होने चाहिए। दोनों ही बार congress के इतने सांसद नहीं थे। हालांकि इस बार congress निन्यानवे सीटों पर जीत दर्ज करने में सफल रही है। खबरों के मुताबिक राहुल गांधी नेता प्रतिपक्ष का पद लेने के लिए इच्छुक नहीं थे। हालांकि उन्होंने पार्टी की मांगों को मान लिया और उनकी मां सोनिया गांधी और बहन प्रियंका गांधी ने भी उन्हें ऐसा करने के लिए प्रेरित किया। तो फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।